कोलो करगिल करास्ता आज पर जोड़ दो करगिल खोल दो ठूटे रिस्ते जोड़ दो हाँ एही है आज कल पियोके का नारा क्या चल रहा है आज कल पियोके में क्यूं वो लोग पकिस्तान से अलग होना चाहता है पियोके कि पकिस्तान कोल खञाद काश्मीर विए थो ऐसété पॉसचानी से वकली नारा किस्पीड electron in the Adm कर्क्राइण विम्हेरे काफिन और मि अपकिस्तान की यहा फिरेसन उफिन में कास्मेर अ काफिस्तान की लिचाने मेंक hasn अकाफिस्तान की फ्रफिया करें प्राइफ फिरल्ए ट्राइब गरति प्राइब काश्मीर जैजिए ट्राइब करें काश्मीर है ग वोडिये जैज लग वर इन दोट लाइब ए नांचाश्मीर है from constituents in Azad Kashmir while cil Ч κι all the refugee constituents in Pakistan's four provinces representing those who migrated from the Indian site to Pakistan in 1947 the remaining eight seats in the Assembly are filled by a nomination what is the grievance puk has been largely deprived of the development activities compared to the पाकिस्तान कश्मीर को क्या दे सकता है वो डिसकस करने से पहले यह जानना जरूरी है कि पाकिस्तान का आउकात 26 साल के सियासत में पाकिस्तान अपने देश को डिफॉल्ट होने से बचाने के लिए 23 ताइम्स याने के तैईज बार आएमेफ के पास जा चुका है इस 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 नंबर आफ टाइम्स एनी कांट्री आस्ट फॉर बेल आउट तो दा आएमेफ दो युटि वाइज प्रॉप्ट्य प्रॉप्षण इन दा इंडिपेंदेंज पाने के बाद जहां इंडिया का फॉरें द्रीज़ आज 616 बिलियन यूस दॉलर है ओही पाकिस्तान 76 years के इतिहास में कभी 21 billion dollar cross नहीं कर पाया जो आज 8.27 billion dollar पे खरा है पाकिस्तान का GDP जो 340 billion US dollar है उहीं इंडिया का एक company Tata Group का combined net worth उससे जादा 370 billion US dollar है वापस आता हूँ पाक occupied कश्मीर पे जो पाकिस्तान के खुद के पास बेरोज़कारी, inflation, वरत्याचार के अलावा कुछ नहीं है वहीं पे वो पाक occupied कश्मीर को क्या देगा मगर हाँ जिहाद के नाम पे कुछ terror comes जरूर दिया है पाकिस्तान P.O.K को पाकिस्तान से P.O.K को कुछ मिलने वाला तो है नहीं मगर बॉर्डर के इस पार चल रहा है development ही development इधर इतना opportunities और उधर दो रोस का खाना जुटाना मुश्किल गेहू जो वहां का main staple है वो subsidy देके 20 रुपिया में मिलता था अब पाकिस्तान default होने के बाद IMF के condition के मताबिक सारा subsidy हट जाने के बाद गेहू 54 रुपिस पर केजी तक चला गया था अभी थोरा soft हो के 42 रुपिस पर केजी फिर भी वो उसका जो subsidized price है उससे double price में मिल रहा है जहां बेरोजकारी का शिकार है पाकिस्तान जहां बेरोजकारी का पाकिस्तान में P.O.K के लिए कुछ नहीं बचा वही border के इस पार चल रहा है प्रगति का करिया क्रम Moreover, developing इस इंडिया में हमारे P.O.K के भाईयों के लिए इंडियन पार्लामेट में 24 seats reserved है अब P.O.K के citizens को decide करना परेगा क्या वो पाकिस्तान को चुनेगा बेरोजकारी का पाकिस्तान ब्रश्टाचार का पाकिस्तान को चुनेगा या border के इस पार चलते हुए प्रगती का हिस्सा बनेगा Let residents of P.O.K to decide मगर इसको conclude करने से पहले मुझे कुछ important कहना है Abrogation of Article 370 से कुछ देश प्रेमियों को बहुत तकलीफ है Supreme Court के बाद अगर कुछ होता तो लोग वहीं पे जाते जब तक नहीं जितेंगे तब तक लरेंगे ऐसा approach रखते हैं ये लोग 76 साल के सियासत में कश्मीर का कोई development नहीं हुआ कश्मीर के development का सारा allotment ये लोग pocket में डालके अपने घर लेके गए ये वो लोग है जो Indian defense को scapegoat बनाता रहा ये वो लोग है जो anti-India sentiment को provoke करते रहे सारा terrorist act को पिछे से support किया जब Indian military पे हमला हुआ सिर्फ condemn करके छोड़ दिये मगर military को action लेने नहीं दिया ये वो लोग है जो cross border terrorism के समय देश प्रेमी का नकाब पहन के बस condemn करते हैं 500 रुपया में Indian military पे पत्थर बाजी करवाए respected Indian military को handicap बना के रखे बली का बकरा बना के रखे और issues को जड़ से उखरने के लिए कोई stand नहीं लिया कश्मीर जितना अशान्त रहा उतना फाइदा इन लोगों को हुआ है इवन पियो के अगर इंडिया का हिस्सा बन जाए इससे भी इन लोगों को बहुत तकलीफ है unfortunately वो अपने आपको इंडिया का नहीं कश्मीर के citizen समझते हैं कश्मीर country के citizen समझते हैं किस मात की दर्ध है इन लोगों को पियो कि अगर इंडिया में आ गया पकिस्तान के साथ नाइंसाफी का दर्ध इन लोगों को सता रहा है पहचानों देश के इस गद्दारों को देश के दुश्मनों को if time permits मैं अगले एक वीडियो में इन लोगों का नकाब उतारूँगा 75 years में जो development नहीं हुआ था कश्मीर में जो शांती नहीं आया था वो बस abrogation of article 370 के बाद बस देर साल में आ गया अब उहां के लोग 500 रुपिया में military पे पत्थर बाजी नहीं करते हैं उनके पास job है business है और ये तो बस शुरुवाती है और इसलिए पाक उकुपाइट कश्मीर को भी सोचने पर मजबूर कर रहा है if they become a part of India they will not be a loser time will say let's pray and wait for their good sense and wisdom अब लुपाइट